नमस्कार, Adhyatm Aur Jyotish चैनल में आपका स्वागत है। आज का वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक पे है और एक मेरे मित्र हैं नागेश दत्तात्रेय और दिल्ली पुलिस में कार्य करते हैं और बहुत ही आध्यात्मिक उच्च कोटि के ब्राह्मण जिसको मैं बोलता हूँ, मैं सही में ब्राह्मण मानता हूँ उनको, क्योंकि जब आप उनसे बातें करते हैं तो एक ब्राह्मणत्व जो होता है वो नज़र आता है और समझ में आता है कि बहुत ज्ञान है, बहुत रिसर्च किया है इन्होंने, तीस साल तक रिसर्च किया और हर फील्ड में इन्होंने रिसर्च किया। आजकल kalki के बारे में बहुत चल रहा है और पता नहीं कितने kalki हैं। मैं गायत्री परिवार के जो हेड थे, जिन्होंने काफ़ी किताबें लिखी, उनकी किताबों को भी मैंने पढ़ा, बहुत अच्छा विवरण लिखा है उन्होंने। हमारे यहाँ अपने आप को kalki प्रूफ करने के लिए लोग बाग दौड़ लगा रहे हैं। और जैसे शंकराचार्य ने कहा था कि, उन्होंने कहा था कि मैंने सन सत्तर में कई kalki देखे थे, सब मर गए। पंडित नरेंद्र शर्मा जी ने कहीं लिखा हुआ है कि अठारह सौ kalki उन्होंने अपने जीवन में देखे और सब मर गए। अपनी पूजा कराना और चमत्कार के प्रॉमिस करना, पता नहीं क्या क्या नौटंकी जिसको बोलते हैं। खैर, मैं अपने फॉलोअर्स को एक बात बताना चाहता हूं कि हमारे जो ग्रंथ हैं उन ग्रंथों को पढ़िए। थोड़े बहुत छेड़छाड़ी हुई है हुई है, लेकिन जब आप जिनको रुचि है वो पढ़ें, और जब आप पढ़ेंगे तो उसमें बहुत सी रहस्य निकलेंगे, उसको डिकोड करने की ज़रूरत है। और आप एक बार डिकोड कर लेंगे ना तो आप किसी के बहकावे में नहीं आएंगे। भागवत में बोला गया है कि kalki प्रभु का जो जन्म होगा वो vishnu यश ब्राह्मण के घर में होगा, आप सब लोग को पता है। मैं अपने फॉलोअर्स को बताना चाहता हूं कि जब जैसे कोई चीज़ शेयर मार्केट में चीज़ आती है तो सब उसको फॉलो करते हैं, अप्लाई करते हैं, हमको मिल जाए, शेयर्स मिल जाए। जब कोई चीज़ ओपन होती है तो लोग बात क्या करते हैं कि उसको अपने प्रूफ करने के लिए उसको पकड़ने की कोशिश करते हैं, तोड़ मोड़ के बोलेंगे कि मैं ही ये आदमी हूँ, vishnu यश हूँ, और मेरा पुत्र जो होगा वो kalki होगा। इस टाइप की वो बातें करते हैं।
मैंने बहुत से ग्रंथों को पढ़ा, बहुत चर्चा करी अपने मित्र से। मैं अपने फॉलोअर्स को बताना चाहता हूं कि प्रभु जब भी अवतरित होंगे वो Sambhal में ही होंगे। ये बिल्कुल, अब मैं डंके की चोट में बोल रहा हूं कि बिल्कुल पक्का है कि वो जब भी अवतरित होंगे वो Sambhal में होंगे, नंबर वन। नंबर दो ये कि जब ये घटनाएं होंगी तो जन्म लेने की जरूरत नहीं है, वो प्रकट होंगे। अब इसको समझने की कोशिश कीजिएगा कि प्रकट होने का मतलब ये होता है, आपको इसके लिए कृष्ण और राम को भी पढ़ना पड़ेगा। मैंने तो पढ़ लिया, अगले वीडियो में बताऊंगा, तब आपको बोलूंगा कि डिकोडिंग क्या है, कैसे इसको तोड़ने वाली बात है, उसको समझने वाली बात है। जब भी कोई अवतारी पुरुष आते हैं, जब भी vishnu का पूर्ण चौसठ कलाओं से युक्त जन्म होगा, जन्म होने का मतलब क्या होगा, वो सब शक्तियां किसी व्यक्ति विशेष पे आएंगी और जब वो उस व्यक्ति विशेष पे आएंगी तब वो एक kalki का रूप होगा। और जो इन ग्रंथों को डिकोड करेंगे ना तो आपको बहुत मजा आएगा सुन के कि ये जो Sambhal प्रकट होगा वो कहाँ पे प्रकट होगा, किन नदियों के बीच में प्रकट होगा, कब प्रकट होगा। इसमें अभी मैं कुछ वीडियो के बाद बताऊंगा कि कब क्या होगा। लेकिन ये बात सही है कि संभला में ही होगा, Sambhal गांव में ही ये सब होगा। पिता का नाम vishnu यश ही रहेगा, लेकिन हम उनको जान नहीं पाएंगे। वो अपने आप को प्रोजेक्ट नहीं करेंगे कि मैं vishnu यश हूं, मेरा बेटा kalki है। Kalki एक रूप होगा, एक व्यक्ति के ऊपर एक एनर्जी आएगी, वो एक रूप होगा। आप इसके लिए धर्म से हटके आप कुछ जीसस क्राइस्ट को समझने की कोशिश कीजिए। उनको जो ज्ञान मिला था सब bharat में मिला था। ये वो दौर था जब महाअवतारी बाबा, जिनके ऊपर साक्षात कृष्ण की कृपा थी, उन्होंने जीसस क्राइस्ट को वो एनर्जी ट्रांसफर की। ये मेरा मानना है। वो भी एक अवतारी पुरुष थे। गुरु नानक जी एक अवतारी पुरुष थे। ये जितने भी संत थे, ये इनमें कोई ना कोई उनमें कृपा होती है। ये अपने आप को प्रूफ नहीं करते, लोग उनको बोलते हैं।
कि आप में ये गुण है। तो मैं अपने फॉलोअर्स को बताना चाहता हूं कि जब भी वो स्पिरिट आएगी, जब वो एनर्जी आएगी, जब जिस व्यक्ति में आएगी, उसका संबंध उसी Sambhal में होगा। अगले वीडियो में मैं प्रूफ के साथ आपके सामने रखूंगा। मैं बताना चाहता हूं अपने फॉलोअर्स को, आप भागवत पुराण, भविष्य पुराण, kalki पुराण और ये जो अभी बीमारी हुई कोविड की, इसमें बहुत से लोगों ने, मैंने खुद भी बोला कि मेरा तो ये कहना था रिसर्च बेस्ड है, लेकिन कुछ लोगों ने बैगा की जो भविष्यवाणी थी, नोस्ट्राडेमस की भविष्यवाणी है, बहुत अल्टीमेट है, बहुत बढ़िया भविष्यवाणी है जो उन लोगों ने भविष्यवाणियाँ करी हैं। लेकिन मैं अपने फॉलोअर्स को बताना चाहता हूँ, रामायण में जाए सब कुछ मिल जाएगा। तो अगले वीडियो में मैं आपको रामायण के बारे में बताऊंगा और रामायण में कहाँ कहाँ क्या दिया हुआ वो बताऊंगा, और Sambhal गांव कहाँ होगा, किस एरिए में होगा, वो आपके बारे में बताएंगे। और जब बताएंगे तो उन किताबों को सामने रख के पिक्चर खींच के लगा देंगे, इसको पढ़िए, इसको समझिए। और मैं अपने सभी फॉलोअर्स से बोलता हूँ, महाभारत को भी एक बार पढ़ो, भागवत को भी पढ़ो, सब पढ़ो। उन लोगों के लिए जिनको बहुत रुचि है kalki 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 जो चिल्ला रहे हैं, उनके लिए कि प्रभु जो एनर्जी के रूप में आएंगे, कब आएंगे, कहाँ आएंगे, ये मैं आपको एक हिंट दूंगा। बाकी यदि आप लोग क्रिया योग में आगे बढ़ें, क्रिया योग को प्रैक्टिस करें, तो वो इस स्पिरिट को आप देख सकते हैं, आप उसको समझ सकते हैं। ये बिल्कुल वैसा ही होगा जब कृष्ण ने अपना विश्वरूप दिखाया तीन बार, तो संजय ने उस विश्वरूप को साक्षात देखा, उन्होंने धृतराष्ट्र को बताया और अर्जुन ने देखा। ये सिर्फ दो तीन लोग ही थे, मेन दो लोग थे, और वेदव्यास, वेदव्यास, संजय, अर्जुन। संजय ने धृतराष्ट्र को समझाया। एग्जैक्टली जब ये एनर्जी आएगी, उसको देखने वाले लोग, उसको समझने वाले लोग मुट्ठी भर होंगे। कोई किसी को थोप नहीं सकता, थोपने की कोई जरूरत नहीं है। आप भारतीय हो, ज्ञानी हो, ऊपर उठो। और मैं अगले वीडियो में बताऊंगा आपको विथ प्रूफ कि आगे क्या होना चाह, क्या होने जा रहा है। फिर मैं अपने मित्र से भी कोशिश करूंगा कि उनसे और चर्चा करके और डिस्कस करूं और बताऊं। तब तक के लिए नमस्कार।